नमस्कार, आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो जैसे कि आज हम लोग बात करने वाले हैं, जो वर्जन आया हुआ है 8.0, उसमें THR वितरण का डिटेल्स किस प्रकार से भरना है। जैसे कि THR वितरण का जो ऑप्शन है उसमें कुछ बदलाव किया गया है, जिस बदलाव को आप सभी को जान लेना काफ़ी ज़रूरी है। तो आप सभी लोग इस वीडियो में बने रहिए, आपको THR का डिटेल्स किस प्रकार से भरना है उसकी जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। और जैसे कि पोषण ट्रैकर ऐप में जो आंगनवाड़ी केंद्र का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ नीचे एक आंगनवाड़ी केंद्र का जो इंफ्रास्ट्रक्चर दिया गया है, इसमें भी कुछ बदलाव किया गया है, जिस बदलाव को भी आपको मैं बताने वाला हूँ इसी वीडियो में। तो आप लोग वीडियो को कंप्लीट देखिए, और आपने हमारे इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, और जो लोग भी अभी तक हमारे इस चैनल से नहीं जुड़े हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारी नई नई वीडियो आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो जैसे कि यहाँ पे AWC इंफ्रास्ट्रक्चर दिया गया है, उसके बारे में थोड़ी सी मैं आपको जानकारी दे देता हूँ कि इसमें क्या बदलाव किए गए हैं। जैसे कि मूल लागत और जो विवरण है, इसमें आप लोग पहले आंगनबाड़ी केंद्र का जो भी डिटेल्स है उनको भरते थे, जिसमें कि आपको कुछ बातें जो कंफ्यूज कर रही थी, जो कि किराए पर और स्वामित्व का जो ऑप्शन दे रहा था कि इसमें आप या तो किराए पर है उसको भर सकते हैं या फिर स्वामित्व पर है उसको भर सकते हैं। स्वामित्व का मतलब हुआ कि जो अपना खुद का मकान है उसमें अगर आप लोग आंगनबाड़ी केंद्र चलाते हैं उसके लिए, और जो किराए पर है कि मान लीजिए किसी दूसरे के मकान में हम लोग किराए पर आंगनबाड़ी केंद्र चला रहे हैं तो ये उसके लिए दिया गया था। लेकिन देखिए इसमें कुछ चीज़ें अपडेट की गई है जिससे कि आंगनबाड़ी सेविकाओं को परेशानी ना हो कि वो आंगनबाड़ी केंद्र का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उनको भरने में कोई दिक्कत ना आए। इसके लिए यहाँ पे कुछ अपडेट बढ़ा दिए गए हैं। जैसे कि यहाँ पर अगर आप लोग स्कूल में अपना आंगनबाड़ी केंद्र चलाते हैं तो स्कूल का डिटेल्स भर देंगे। अगर आपका आंगनबाड़ी केंद्र पंचायत भवन में चलता है तो आप लोग पंचायत भवन को सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर कहीं खुली जगह पे आपका आंगनबाड़ी केंद्र चलता है तो ये ओपन स्पेस का जो ऑप्शन है उसको सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर इनमें से कोई भी ऑप्शन नहीं है तो आप इनको अदर्स में सिलेक्ट कर सकते हैं। तो अगर आप लोग को AWC इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में और भी डिटेल्स जाननी हो तो आप हमारे चैनल पर जाके हमारे वीडियो को देख सकते हैं, जिससे कि आपकी जानकारी स्पष्ट रूप से समझ में आ जाए। तो चलिए अब जो नया अपडेट है THR को लेकर, जैसे कि गर्भवती महिला, स्तनपान कराने वाली महिला और छः महीने से लेकर तीन साल वाले बच्चे को हम लोग THR देते हैं। ये जो कैटेगरी है जीरो से सिक्स मंथ वाला, इसमें हम लोग बच्चों को THR नहीं देते हैं क्योंकि इनके माता-पिता को हम लोग THR दे देते हैं। तो चलिए हम गर्भवती महिला का लिस्ट पहले ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे जो थ्री डॉट है इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो जानकारी एंटर का ऑप्शन दे रहा है, जानकारी एंटर करें, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पे देखिए पोषक हस्तक्षेप का जो ऑप्शन दे रहा है, जिसमें कि THR का डिटेल्स हमको भरना होता है, इसमें बदलाव किया गया है, जो कि बदलाव आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। जैसे कि पहले हम लोग THR का जो ऑप्शन दिखा रहे थे, सिर्फ हमको टिक आउट करके सबमिट कर देना था, तो उससे हम लोग का THR का जो डिटेल्स है वो ऐड हो जा रहा था। लेकिन यहाँ पे देखिए number of days for which THR has been provided, आप लोग जो THR प्रदान कर रहे हैं उस लाभार्थी को, वो कितने दिनों के लिए उनको THR दे रहे हैं। जैसे कि महीने में एक ही बार THR दिया जाता है, हम लोग 25 दिन के लिए लाभार्थी को THR देते हैं, तो यहाँ पे 25 दिन का डिटेल्स डालना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पे आ, टेक होम राशन वाले पे सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे 25 दिन आ, उसको सेलेक्ट कर लेना है। आप, आप किस प्रकार की स्वास्थ्य सेवा प्राप्त कर रहे हैं, तो अगर वो लाभार्थी इसमें से कोई भी सेवाएं प्राप्त कर रहे हैं तो इसमें सेलेक्ट करेंगे, अन्यथा इसको छोड़ के हम लोग को सबमिट कर देना है। जिससे कि सबमिट करेंगे तो हमारा THR का जो डिटेल्स है वो ऐड हो जाएगा। उसके बाद आपने जितने भी लाभार्थियों को ऐड किया है, जितने भी लाभार्थियों को राशन देते हैं, सभी पे आपको थ्री डॉट वाले पे क्लिक करके बारी बारी से सबको THR का डिटेल्स भर देना है। उसके बाद यहाँ पे स्तनपान कराने वाली माता है, उनका डिटेल्स खोलेंगे, फिर से थ्री डॉट पे जाएंगे और थ्री डॉट पे जाने के बाद जानकारी एंटर वाले पे क्लिक करेंगे। तो वही पोषक हस्तक्षेप वाली ऑप्शन आएगी। इसमें आपको क्या करना है, जिस जैसे कि हमने आपको गर्भवती महिला का डिटेल्स बताया कि आपको टी, टिक आउट कर लेना है और नंबर ऑफ डेज यहाँ पे डाल देना है, फिर से सबमिट कर देना है। अब आइए हम आपको बताते हैं कि जो छः महीने से लेकर तीन साल के बच्चे हैं, इनको भी हम लोग THR देते हैं और इस कैटेगरी को भी अपडेट किया गया है, जिसमें कि आप यहाँ पे छः महीने से लेकर तीन साल वाले बच्चे की कैटेगरी ओपन करके देख सकते हैं कि क्या बदलाव किया गया है। थ्री डॉट पे क्लिक करके जानकारी एंटर पे जाएंगे और यहाँ पे भी पोषक हस्तक्षेप का ऑप्शन मिलेगा, उसको सेलेक्ट करेंगे। और देखिए यहाँ पे जो पोषक हस्तक्षेप आप लोग खोलेंगे तो सबसे पहला क्वेश्चन आएगा, क्या बच्चा ठोस आहार पर है? तो यहाँ पे आपको सिंपली सेलेक्ट कर लेना है कि हाँ बच्चा ठोस आहार पर है, क्योंकि छः महीने से ऊपर जो बच्चा हो जाता है उसको ठोस आहार दिया जाता है, इसलिए आप यहाँ पे ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद क्या आपको प्रदान किया जाता है, जैसे टेक होम राशन, और यहाँ पे जो एक नया अपडेट बढ़ाया गया है वो additional food additional food supplement, यानी कि पहले हम लोग THR का ऑप्शन जो है उसको ही सिलेक्ट करके बच्चों को राशन का जो डिटेल्स है वो भर लेते थे, लेकिन यहाँ पे एडिशनल फूड सप्लीमेंट को बढ़ाया गया है। जैसे कि इस वाले ऑप्शन को कब सिलेक्ट करना है, जैसे कि इस वाले ऑप्शन को आप लोग सिलेक्ट कीजिएगा जब बच्चा अति कुपोषित हो और उस बच्चे को अलग से राशन की सामग्री दी जाती है, तब आप लोग इस बच्चे इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। जैसे आप आ, कोई बच्चा सामान्य है तो उसके लिए आपको यहाँ पे सिर्फ टेक होम राशन के और जो इसमें हीमोग्लोबिन है वो आप लोग भर सकते हैं। और उसके बाद जो नेक्स्ट है वो आप यहाँ से वो बच्चा अगर कोई स्वास्थ्य सेवा प्राप्त कर रहा है तो आप लोग इसको भरेंगे, अन्यथा ऐसे ही छोड़ के सबमिट कर देंगे। और जो यहाँ पे फूड सप्लीमेंट का ऑप्शन दिया गया है कि अगर वो बच्चा अति कुपोषित है तो उस बच्चे को भी यहाँ पे हाँ करेंगे। और जो THR का ऑप्शन है इसके ऊपर भी आपको टिक लगा देना है। और जो एडिशनल सप्लीमेंट फूड है, एडिशनल फूड सप्लीमेंट है, इसके ऊपर भी आपको टिक लगा देना है। कब? जब बच्चा अति कुपोषित रहता है तब यहाँ पे आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो आपने यहाँ पे देखा कि किस प्रकार से जो THR का ऑप्शन है उसको अपडेट किया गया है। उम्मीद करता हूँ कि आपने इस THR वाले ऑप्शन को समझ लिया होगा। सभी लाभार्थी को, जो लाभार्थी को आपने THR दिया है, इस प्रकार से आप लोग पूरी डिटेल्स भर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ जानकारी मिला होगा। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद।